हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to the class of SSP. So आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, एक इंपॉर्टेंट सेशन है। I would strongly recommend watch this video till the end because in this video we will talk about कि how to solve physics numerical. क्योंकि बहुत बार बच्चे मुझसे ये पूछते हैं, मेरे सभी बच्चा पार्टी मुझसे लाइव क्लास के टाइम जब भी प्रीमियर मैं करता हूँ तो लाइव चैट के दरमियान भी आप मुझसे ये पूछते रहते हैं कि सर हमसे कॉन्सेप्ट तो हो जाता है, हम एक बार थियरी तो पढ़ लेते हैं, लेकिन हम न्यूमेरिकल को सही तरीके से नहीं कर पाते, हमसे वो होता ही नहीं है। तो बच्चों कहीं ना कहीं पे कुछ प्रॉब्लम है, कहीं ना कहीं पे कुछ कमियां हो रही हैं जिसकी वजह से ये नहीं हो पा रहा। वैसे तो बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, बट ये वीडियो मैं अपने सभी एसएसपीएन, ट्रू एसएसपीएन, अपनी बच्चा पार्टी के लिए प्रिपेयर करने वाला हूं। So I would strongly recommend watch this video till the end. Video को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं, जो भी मेरे बच्चा ट्रू एसएसपीएन, जो भी मेरे बच्चा पार्टी, जो भी मेरे एसएसपीएन मेरे थ्रू क्लास ट्वेल्थ की स्टडी करना चाहते हैं, बाबा एसएसपी के साथ क्लास ट्वेल्थ की पढ़ाई अगर आप करना चाहते हो तो बहुत ही छोटे से प्राइस में बच्चा लोग हार्डली 200 रुपीज़ पर मंथ में आप मेरे online course के साथ जुड़ सकते हो। इसके लिए सारी की सारी डिटेल्स, सारी इंफॉर्मेशन मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां से जाके हमारे कोर्स के बारे में डिटेल ले सकते हो। स्कूल आपकी बंद है, अगर आप स्कूल की फील लेना चाहते हो तो भारत का एक ही ऐप है जो इस टाइम मिनिमम प्राइस में आपको स्कूल की फील दे रहा है और वो है हमारा विद्याकुल ऐप। सो बच्चों आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर के भी विद्याकुल लर्निंग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन सभी एडुकेटर्स का, physics, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो, जो आपको पढ़ना है बहुत ही मिनिमम प्राइस में आपको अवेलेबल कराया जाएगा। सबसे बड़ा मुद्दा ये कि physics के न्यूमेरिकल को सॉल्व कैसे करें। हम एक बार कॉन्सेप्ट देख लेते हैं बट हमसे न्यूमेरिकल नहीं हो पाता, इसकी क्या वजह है? वेल, इस वजह को हम एक एक करके समझाएंगे, कहाँ पे आप गलतियां कर रहे हैं वो सब कुछ हम समझाएंगे। लेकिन याद रखना बच्चा, इस वीडियो को देखने के बाद जो भी दवाई मैं आपको दूंगा, जो भी मेडिसिन मैं आपको दूंगा, उस मेडिसिन को कम से कम बच्चा पंद्रह दिन तक आपको खाना है। बाबा एसएसपी डॉक्टर तो नहीं है बट अपने बच्चा पार्टी के लिए डॉक्टर मैं जरूर हूँ। सो ये मेडिसिन अगर आप लगातार पंद्रह दिन तक खाते हैं तो मैं विश्वास के साथ कहता हूं कि आपके अंदर आने वाले चेंज को आप खुद ही ऑब्जर्व करोगे। चलिए मैं बताता हूं बच्चा वो मेडिसिन कौन सी है और आपको किस तरह से इस पर काम करना है। सो इस मेडिसिन का नाम है, बड़ा ही अजीब सा मेडिसिन है बट बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा मेडिसिन है। अगर आप खा लेंगे तो आनंद की अनुभूति होगा, लगेगा भौतिक विज्ञान ही जीवन है। That means you'll feel like physics is your life. W I W P P अभी क्या है उसको मैं एक एक करके आपको पॉइंट वाइज समझाता हूँ। सबसे पहले बच्चा लोग आपको अपने माइंडसेट को चेंज करना है।
आपको अपने ब्रेन को इस तरह से ट्रेनिंग देनी है कि वो एक सटीक एल्गोरिदम को बिठा ले, क्योंकि आज जो मैं आपको बताने वाला हूं वो एक कंप्यूटर के एल्गोरिदम की तरह काम करना चाहिए, तभी आप physics के न्यूमेरिकल के अंदर मास्टरी हासिल कर सकते हैं। अगर आप जीरो हैं तो भी आप हीरो हो सकते हैं, अगर आप इस एल्गोरिदम को अपने ब्रेन के अंदर अच्छी ट्रेनिंग दे करके सटीक तरीके से इंस्टॉल करते हैं तो। सबसे पहला स्टेप क्या है इस एल्गोरिदम का, इस मेडिसिन का सबसे पहला स्टेप क्या है, वो है बच्चा way of reading the numerical. मैंने अक्सर देखा है ऑफलाइन क्लास में, इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ, इतने सालों से मैं physics क्लास ले रहा हूँ, मैंने अक्सर देखा है जब भी ऑफलाइन क्लास में मैं होता हूँ, मैं किसी बच्चे को कहता हूँ बच्चा तुम ये न्यूमेरिकल पढ़ो, तो अगर आप न्यूमेरिकल को कुछ इस तरह से पढ़ते हैं, सपोज मान लीजिए कि मैंने आपको कहा कोई न्यूमेरिकल पढ़ने के लिए, या आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप न्यूमेरिकल कुछ इस तरह से पढ़ रहे हैं, ध्यान देना, सुनना ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप न्यूमेरिकल को इस तरह से पढ़ते हैं, a particle is projected at an angle of 60 degree from the foot of the tower of the wedge, and at the same time the wedge is also moving towards the positive x direction with velocity 5 meter per second, and the inclination of the wedge from the foot of the tower is 30 degree, then find the time when the particle collides with the wedge. अगर आपका तरीका ये है बच्चा, तो चेंज दिस तरीका as soon as possible. Yes, याद रखिए मेरे शब्दों को। अगर आप किसी भी physics के न्यूमेरिकल को, चाहे कोई भी हो, इस तरह से पढ़ रहे हैं कि particle is projected at angle of 60 degree at the foot of the tower which is inclination at an 30 degree, at the same time the wedge is also moving towards the positive x direction with velocity 5 meter per second, find the time when the particle collides with that, तो ये तरीका बहुत गलत है। हालांकि मैं बहुत फास्ट पढ़ लिया, बट आप पढ़ते ऐसे ही हो। 90% स्टूडेंट इसी तरह से इसी वे में पढ़ते हैं और ये सबसे गलत तरीका है, क्योंकि धीरे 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 वो आपकी हैबिट हो जाती है। चार पांच लाइन देखते हो ना तो आपके प्राण निकल जाते हैं कि यार चार पांच लाइन, अरे अब क्या होगा, ओह ऐसे क्या होगा। ये तरीका ही बहुत गलत है। आप physics को किस तरह से पढ़ें, उसके न्यूमेरिकल को किस तरह से पढ़ें, उसकी टेक्निक ये होनी चाहिए। A particle is projected at an angle of 60 degree, रुक जाइए, स्टेप टू पे आइए। आपका ब्रेन देखिए, इस तरह से आपके ब्रेन को ट्रेनिंग दीजिए। स्टेप टू में क्या लिखा है मैंने, imagination, convert it into the diagram. यानी कि एक पार्टिकल को अगर 60 डिग्री पे फेंका गया तो आपके दिमाग में तुरंत इमेजिनेशन होना चाहिए, अच्छा एक पार्टिकल को फेंका गया है, एक पार्टिकल को फेंका गया है 60 डिग्री ऐसे, बराबर, इतना आपको दिमाग में चलना चाहिए। फिर वापस स्टेप वन में आ जाओ। अब आगे की लाइन को पढ़ें, from the foot of the tower of the wedge, और वो वेज भी इंक्लाइंड था 30 डिग्री के एंगल पर, यानी ये आपका कुछ इस तरह का वेज हुआ, ये आपका 30 डिग्री का इंक्लिनेशन है। अब क्या कहता है कि at the same time that wedge is also moving, तो ये भी मूव कर रहा है 5 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, है ना। तो बताए, बताइए कि ये इसको कब कोलाइड करेगा। ये हुआ स्टेप वन और स्टेप टू का एल्गोरिदम प्रोसेस।
आपने अगर ऐसे physics के न्यूमेरिकल को पढ़ा है ना, बहुत फास्ट तरीके से पूरा पूरा चार पांच लाइन पढ़ लिए, कभी भी उस न्यूमेरिकल को सॉल्व नहीं कर पाओगे। हाँ, ये बात और है कि बहुत सालों के तक करते ही करते ही करते ही करते आप हैबिचुअल हो जाओगे तो आप कर लोगे, लेकिन बहुत साल तक बहुत लंबा समय जा चुका होगा और आपकी जो टारगेट है और आपका जो टारगेट है जेई है, नीट है, या फिर बोर्ड में आप अच्छे मार्क्स लाना चाहते हो तो बहुत पीछे हो जाओगे। आप बच्चा इस चीज की हैबिट डालिए, एक लाइन पढ़ो, इमेजिनेशन करो, अच्छा ये है तो मैं इस डायग्राम को ऐसे बना लेता हूं, फिर दूसरी लाइन पढ़िए, डायग्राम में अप्लाई करिए, फिर तीसरी लाइन पढ़िए, डायग्राम में अप्लाई करिए। ऐसे करते करते आपका स्टेप वन और स्टेप टू होना चाहिए। स्टेप वन और स्टेप टू के बाद स्टेप थ्री पर आते हैं। आपके ब्रेन को ट्रेनिंग इस तरह से देनी है कि एल्गोरिदम नंबर तीन आपका ब्रेन ये करेगा, write all the data given in numerical. जैसे स्टेप वन और स्टेप टू आप बहुत अच्छे से इमेजिन कर लिए है ना, तो ये जो डेटा है वो आपको साइड साइड में दिखेगा, तो फिर उसको आवश्यकता ही नहीं है। ये तो मैंने लिखा इसलिए ताकि आप अगर ऐसे एरो बनाते हो और इसकी वैल्यू नहीं लिखते हो तो उसको भी लिख दो कि भाई वेलोसिटी इतनी है, वेज की वेलोसिटी इतनी है, इसकी इतनी है। अच्छा, कुछ बुद्धिजीवियों को लगेगा ये तो बड़ा लंबा प्रोसेस है, बट बच्चा पार्टी कुछ भी सीखने के लिए उसकी जड़ तक जाना पड़ता है और जड़ तक जाने के लिए शुरू में समय जरूर लगता है, बट एक बार समय लगा करके तन मन धन से आप इसको समझ गए तो जीवन काल के अंत समय तक आप पढ़ते रह जाएंगे और आपको आनंद की अनुभूति आएगी, लगेगा भौतिक विज्ञान ही जीवन है बच्चा पार्टी। तो तीसरे स्टेप में, पहले दूसरे में आपने जो इमेजिन करके डायग्राम बनाया, तीसरे स्टेप में आप क्या करेंगे बच्चा लोग, सभी डेटा को प्रॉपर तरीके से लिखेंगे। अब आपको एल्गोरिदम नंबर फोर में जाना है जो कि है प्रॉपर फॉर्मूला। यस, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टूल है। अगर आप ये कर भी लिए और स्टेप फोर में अटक गए तो आपका कुछ नहीं हो सकता। हाँ, जो बोर्ड की बच्चा पार्टी है, जिनका टारगेट बोर्ड एग्जामिनेशन को फतेह करना है, जिनका टारगेट बोर्ड में अच्छे मार्क्स लाना है, उनके लिए तो यहां तक के स्टेप के मार्क्स मिल जाएंगे, बट जेई और नीट ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर इसका कोई रोल नहीं रह जाता। इसलिए बच्चा ये सेट सेट हो जाने के बाद, स्टेप वन स्टेप टू हो जाने के बाद, स्टेप थ्री तक पहुंच जाने के बाद आपके ब्रेन से उस प्रॉपर फॉर्मूला को खींच के लाना है और पेपर पे उतारना है। ये इंप्रूव तभी होगा स्टेप नंबर फोर जब आपके पास एक प्रॉपर चैप्टर के फॉर्मूले की शीट होगी। ध्यान से सुनिएगा, अगर आपके पास में प्रॉपर चैप्टर के फॉर्मूले की शीट है और आपने सुबह शाम उसका दर्शन करके रखा है तो विश्वास मानिए ये सवाल आपने सॉल्व कर दिया। लेकिन जो भी बच्चा फॉर्मूले की शीट बना करके उसका डेली दर्शन नहीं करता है उसके लिए बहुत ही टफ होगा, बहुत ही टफ हो जाएगा। इसलिए फॉर्मूले की शीट आपके पास होनी चाहिए। आप जिस कमरे में पढ़ाई करते हैं जहां भी आप पढ़ते हैं, जिस भी स्टडी रूम में आप पढ़ते हैं बच्चा, वहां की दीवारों पर physics के फॉर्मूले की एक वो बना दीजिए, मस्त एक पेपर पे सारे फॉर्मूला को बना करके रख दो या किसी पेज में चैप्टर वाइज बना करके आप रखो। जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ड्रॉपर हैं उनके पास तो ये होगा ही, जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में हैं वो जरूर ये काम करें। और इसके साथ साथ एक और पॉइंट नोट करना बच्चा कि आप किसी मार्केट से लिखी हुई पीडीएफ को या किसी किताब से लिखी हुई पीडीएफ के फॉर्मूले को अपने पास मत रखना, क्योंकि वो पीडीएफ पीडीएफ ही बन के आपके बैग में या आपके दीवार में या कहीं भी रह जाएगा। जब हम अपने से मेहनत करते हैं ना, जब हम अपने हाथों से हर चैप्टर के फॉर्मूले को लिखते हैं ना, आनंद की अनुभूति होती है, उसका एक अलग लेवल होता है, उसका एक अलग एहसास होता है। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हर चैप्टर के फॉर्मूले की शीट अपने हाथ से लिखिए, तभी आप उसको बार-बार देखने के लिए प्रयास करते रहेंगे। सो स्टेप फोर को अगर इंप्रूव करना है तो मेरी इन बातों को ध्यान से समझ लो बच्चा कि आपके पास में फॉर्मूले की शीट हैंड रिटन आपके हाथों से लिखी हुई होनी चाहिए, ना कि किसी किताब की होनी चाहिए। गॉट माय पॉइंट? इतना सब कुछ हो जाए, स्टेप फोर हो जाए, तो अब सीधा स्टेप फाइव पर आता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्रॉपर कैलकुलेशन। कई बार क्या होगा कि आपने अच्छे से इमेजिन कर लिया, आपने स्टेप बाय स्टेप डायग्राम को बना लिया, आपने सारी डेटा लिख दी, आपने फॉर्मूला भी सोच लिया, लेकिन अगर जरा सी भी कैलकुलेशन एरर हुई तो आपका सवाल डुबा देगा आपको। खास करके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बच्चा लोग, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। बोर्ड में तो चलो स्टेप के मार्क्स मिल जाते हैं, बट हमें बोर्ड नहीं, हमें जेई नहीं, हमें नीट नहीं, हमें physics को अच्छा करनी है। हम physics के बच्चा पार्टी हैं, हम physics के लिए हमारे एसएसपीएन को ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो बच्चों ये चीज़ इंप्रूव कैसे होगी? कैलकुलेशन। कैलकुलेशन को इंप्रूव करने के लिए आपको डेली प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। सिर्फ कैलकुलेशन इंप्रूव नहीं होगा, डेली प्रैक्टिस से बच्चा आपके सभी स्टेप पर आप काम कर पाओगे। जब भी आप physics पढ़ना, बाबा की दवा जरूर खाना, ये मैंने लिखा है, किस लिए लिखा है मैं आपको बताता हूँ। थियरी पढ़ते समय प्रैक्टिस आपको करना है कम से कम 10 से 15 सवाल, at least 10 to 15 numericals of that particular theory. JEE और नीट के बच्चा पार्टी हैं तो उनके लिए तो बहुत सारा होता ही है, लेकिन जो बोर्ड के बच्चा पार्टी हैं वो क्या करें, एनसीईआरटी के एक्सरसाइज में चले जाएं कि अच्छा इस टॉपिक से, जैसे सपोज आपने वेस्टर्न ब्रिज पढ़ाई करी, क्लास ट्वेल्थ की मैं बात कर रहा हूँ, वेस्टर्न ब्रिज पढ़े तो वेस्टर्न ब्रिज से रिलेटेड एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन है धड़ाक से कर लो। फिर उसके बाद आपने देखा कि उस, उस थियरी से के बाद में जो हमारे टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल है उसे कर लो। उसके बाद आपके पास कोई तो, कोई तो रेफरेंस बुक होगी, वो रेफरेंस बुक कौन सी आप लें, कौन सी आपके लिए अच्छी होगी, मैं अपने तरफ से जरूर इस पर वीडियो बनाऊंगा, बट आपके पास जो भी है उससे प्रैक्टिस करें। कम से कम 10 से 15 सवाल बहुत जरूरी है। इससे आपकी कैलकुलेशन इंप्रूव होगी, इससे आपका स्टेप नंबर फोर फार्मूला रिवीजन अच्छे से याद हो जाएगा, स्टेप नंबर थ्री इंप्रूव होगा, स्टेप नंबर टू होगा, स्टेप नंबर वन होगा। बच्चों physics के numericals को करने का इससे बेस्ट तरीका और कुछ भी नहीं है।
अगर आप आज से लग जाते हो और लगातार पंद्रह दिन तक पंद्रह पंद्रह न्यूमेरिकल भी करते हो ना, तो पंद्रह गुणे पंद्रह कर दीजिए, कम से कम दो सौ पच्चीस न्यूमेरिकल पे आप इसी एल्गोरिदम को फॉलो करोगे ना, तो आपका ब्रेन अपने आप ट्रेन हो जाएगा। कहीं हमें बेनिफिट मिलता है, हमारे physics के न्यूमेरिकल इंप्रूव होते हैं, तो हम क्यों नहीं करें। तो आप इस शेड्यूल को फॉलो कर लो। जो मेरे बच्चा पार्टी क्लास ट्वेल्थ के अंदर हैं वो आज से लग जाए, जो भी मेरे ट्रू एसएसपीएन है वो आज से physics के न्यूमेरिकल को इंप्रूव करने के लिए ये काम जरूर करेंगे। ये पूरा काम यानी physics जब भी पढ़ना है बाबा एसएसपी की दवा जरूर खाना है। दवा का नाम है W I W P P. W का मतलब है वे ऑफ रीडिंग, चेंज कर दीजिए, जैसा बताया वैसा करो। I for imagination, W for write all the data, P for formula, proper formula, and at the end P for proper calculation. पता है बच्चों इन सब से क्या होगा? इन सबसे आपके अंदर एक एटीट्यूड पनपेगा और उस एटीट्यूड की ज़्यादा ज़रूरत है physics के अंदर, बहुत ज़रूरत है। वैसा एटीट्यूड नहीं जो लोगों को दुख दे, वैसा एटीट्यूड नहीं जो लोगों को तकलीफ दे, वैसा एटीट्यूड नहीं जो आपको गलत रास्ते पर लेके जाए, बट ये ऐसा एटीट्यूड है जिसका पनपाना बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास ट्वेल्थ के अंदर, इवन साइंस के अंदर, छोड़िए क्लास इलेवन ट्वेल्थ सब गया साइड में, physics के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो एटीट्यूड को कहते हैं P S A, problem solving attitude. I should write P S A. जब तक आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड नहीं जन्म लेगा, आप कुछ भी करते रहें आपसे नहीं हो पाएगा। मैं डीमोटिवेट नहीं कर रहा, but this is the reality. और प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड आती है एक अच्छे अप्रोच से, एक अच्छे प्रॉपर प्लान के साथ, एक अच्छी स्ट्रेटजी के साथ। और स्ट्रेटजी क्या है? वही यही है, ये मेडिसिन खाइए। ऐसा करते रहने से आपके अंदर हर सवाल को देखने के बाद एक उम्मीद रहेगी कि मैं यार इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूँ, डेफिनेटली कर सकता हूँ। हाँ ठीक है, एट द एंड आंसर थोड़ा बहुत इधर उधर हुआ कोई बात नहीं, बट आपके अंदर पहले से ज़्यादा चेंज आ चुका है। आप उस सवाल के साथ भिड़ने की ताकत रखते हैं और आप उस सवाल को बच्चा लोग जान से मारने की ताकत रख सकते हैं। This is the main motto of this video. मेरे इस वीडियो का मेन मोटो यही है कि आपके अंदर ये जन्म ले बच्चा, P S A, problem solving attitude. और ये कैसे जन्म लेगा? तो ये मेडिसिन से। ये मेडिसिन कम से कम पंद्रह दिन तक खानी है। आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। ये पंद्रह दिन के बाद इसी वीडियो के मैं रिव्यू पे आपसे चर्चा करूंगा और आपसे फिर से मुलाकात करूंगा, ठीक है। सो वीडियो को हम यहीं पे करते हैं एंड आई होप कि ये वीडियो के सभी पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए हैं तो ज़रूर वीडियो को शेयर करिएगा अपने उन दोस्तों के साथ जो सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं बच्चा लोग। और जो भी मेरे एस एस पी एन है, जो भी मेरी S S P N army है, जस्ट वेट फॉर बड़ा सा अनाउंसमेंट, क्योंकि उस अनाउंसमेंट के बाद आपको आनंद की अनुभूति आ जाएगी, ठीक है। सो खुश रहें, मुस्कुराते रहें, मुस्कुराहट के साथ physics पढ़ते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. Take care बच्चा लोग, खुश रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। Bye bye.